हेलो एवरिवन वेलकम टू अकाउंस मंत्रा लेट्स मेंग अकाउंट इजीए एंडस्कोर फूल मार्ग्द स्टुडेंट पार्टर्शिफ में आज का हमारा टॉक्पिक है पार्टनर्स स्टुट्रे मेंटिशन पारी शर्मिक क्या कहते है रिमिरेशन को रिमिरेशन को कहते हैं पारी शर्मिक या इसको कहते हैं मेहनताना बेसिकली क्या है रिमिरेशन इटीज रिवार्ड और कंपंसेशन पेड तो पार्टनर्स पॉर ताइंग और एफर्स पुटिन बाइदेम इन दी बिजनेस पार्टनर्स रिमिरेशन को क्या कहते हैं इट इस इट इस ए रिवार्ड और कंपंसेशन पेड टू दा पार्टनर क्योंकि हम पार्टनर स्रिमिरेशन की बात कर रहें ना पेड टू दा पार्टनर पॉर टाइम की पार्टनर का टाइम लग रहे हैं एफर्स उसका दिमाग लग रहे हैं एफर्स लग रहे हैं पुटिन बाइड़ी बाइदा पार्टनर इन बिजनिस ठीकर स्टूडन अब बात आती है कि इन रिमिरेशन पार्टनर को किस फॉर्म कें परिकिया जाता है तो पार्टनर्स को जो रिमिरेशन है उसकी पेमेंट होती है नमबर एक सेलरी के फॉर्म में जिसे हम पार्टनर सेलरी कहते हैं जो मैंने पीछे वीडियो के अंदर दिखाया था हमने देखा था ना प्रफिट लौस एकाउंट के अंदर हम लोग पार्टनर्स सेलरी अकाउंट डालते थे दूसरा जो होता है वह है कमिशन के बेसिस में कमिशन की फॉर्म के अंदर भी पार्टनर्स को रिमिनेरेट किया जाता है तो बच्चों आप यह समझे लोग सेलरी जो है सेलरी को क्या है इट इस इट इस पेड टू दे पार्टनर पार्टनर अस अन अमांट इदर इन लंप सम और और मंथली बेसिस और और मंथली बेसिस जैसे कह सकते हैं हम लोग एक चोटा सा एक्जामपल लें से पार्टनर अ विल बी पेड शलरी आफ रुपीस टैन थाउजन पर मंथ यह से पार्टनर अ पार्टनर अ पार्टनर अ रुपीस तन थाउजन पर मंथ अ और दूसरे एक्जामपल हो जाता है पार्टनर बी विल बी पेड शलरी आफ रुपीस वन लेक फिफ्टी थाउजन फॉर दिया इयर मतलब यह है अमांट के रूपे सेयरी को पे कियाजाता है जब यह अमांट के रूपे पे कियाजाता है तों हमारे लिए बहुत सिंपल रह जाइता है हम क्या जनर्नल एंटरी पास करते हैं के लिए जनल एंट्री जो पास होती है वो है प्रोफिट एंड लॉस एप्रप्रोप्रेशन अकाउंट अकाउंट डेविट तू पार्टनर सेलरी अकाउंट जितना माउंट होता है वो हम लोग यहां पर लिख देते हैं और आपने देखा होगा प्रोफिट एंड लोस एप्रोप्रेशन अकाउंट में हम लोग डेविट साइड के उपर पार्टनर सेलरी जोना देते हैं अब एक इंपोर्डेंट पार्ट आता है वो है जो मैंने सेकिन आपको बताया जो पेमेंट है कमिशन है पेमेंट ऑफ कमिशन अब इसको आप लिख लीजिए कि कमिशन कैसे है मैंने बताया कमिशन ऐसे परसंटेज देना दी जाती है कमिशन पेमिक्ट पेमेंट कैसे दी जाती है अपरसंटेज परसंटेज पेड आइसे परसंटेज अपरसंटेज अख फेल आइस परसंटेज परसंटेज और नेट प्रॉफिट तो स्टुडेंट जहां टॉफर की बात आती है वहां तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है वहां तो हम लोग टॉफर का सीधा परसेंटेज कल्कुलेट कर लेते हैं और उत्री सेलरी हम लोग उत्रा कमिशन हम लोग लोग पार्टनर्स को पे कर देते हैं और जनल एंट्री उसी डैव से पास कर लेते हैं प्रॉफिट लोग सेप्रेपरेशन अकाउंट डेबिटेड तू पार्टनर्स कमिशन अकाउंट अब जो मैं आपको लिखाने जा रहा हूं पहले आप इसको लिख लो जब हम लोग एज नेट प्रॉफिट परसंटेज कमिशन पे करते हैं तो उसमें दो कंडिशन आती है कंडिशन वन क्या होती है से बाटने से ऐस पोर सौतेज आफ सौटेज आफ of net profit or net profit or distributable or distributable profit before इस चीज़ को दियान देखिएगा बिफोर बिफोर चार्जिंग कमिशन बिफोर चार्जिंग कमिशन दूसर क्या होता है आस ब्बंदे कुछ आसे कि तो DES, बिफोर बिफोर ऑ्किल्यमoupe इसे कि लिफोर ॉबफिवंग्य दिब़न दूरिमेदू सर्पर्फिट कि औरॉबः उंधले स्थेध्भाति था शिबितर्पिबट्ब्श्स कर दूसरीं और आफ्टर चारजिंग कमिशन अफ्टर चारजिंग कमिशन यह दो अलग-अलग सिनैरियो है पहले क्या था उसमें उसमें पहले में था भीफोर और इसमें है आफटर charging commission तो आपको पता है जब हम लोग percentage में कोई चीज calculate करते हैं तो हम एक formula लगाते हैं तो यहां भी इस case में भी जो formula लगेगा उसको आप अच्छे डंक से समझ लो क्यों कि यह formula मारे हमारे बहुत काम आएगा problem को स्वॉल करने में हैं जो कंडिशन है जिसके दर है और भीफोर cherging commission वरना कि कमिशट चार्ज करने से पहले हमें percentage निकालनी है तो उसका तो बहुत simple formula है उसके लिगा प्रॉपिट है नेट ओर dos reёт приход profit प्रॉफिट इन्टू परसंटेज ओव कमिशन और रेट ओव कमिशन डिवाइड़ वाई अहांड़ेट जैसे हम लोग परसंटेज निकालते हैं उसी डैप से हमने सिंपल वे में परसंटेज निकालके इसको पे कर देना है और जो दूसरा फॉर्मला है यह हमारा टिपिकल मैथमेटिकल फॉर्मला है इसको देख लीजिए नेट प्रॉफिट इसमें जो हमारा फॉर्मला लगता है वो लगता है नेट प्रॉफिट अब्लीक डिस्टिटिबिटेबल प्रॉफिट इन्टू रेट अव कमिशन डिवाइड़ वाई हंड्रेट प्लस रेट अव कमिशन स्टुडेंट अब हम इसको एक एग्जामपल के साथ से भी समझते हैं यह मैं आपके सामने एक एग्जामपल ले रहा हूँ एक्जामपल क्या है एक्जामपल है एए एंड बी आर पार्टनर of a firm a b net profit of the firm is of the firm is rupees 80,000 a to get salary of rupees 6,000 and commission at the rate of 10% of net profit before salary and commission payment partner b to get commission of 10% after payment of all commissions and salary after payment of all commissions after payment of all commissions all commissions means means A की commission भी plus B की commission भी यह ज्यान रख लेना है तो दोनों की commission pay करने के बाद जो amount है उसका 10% देना देना है तो हम इसे solve करते हैं हमारे पास क्या है net profit नेट प्रॉफिट कितना है रुपीज 80,000 ठीक है उसके पाद हमारे पास हमने देखना है रिमिनेरेशन तू पार्टनर ए सैलरी हमारे पास कितनी आ गई इसकी अमाउंट दे रखा है सैलरी मैंने कहा था अमाउंट के शेप में दे जाती है रुपीज 6,000 कमिशन कितना है और इसका कमिशन है 10 परसेंट आफ नेट प्रॉफिट बिफोर सैलरी एंड कमिशन तो इसका सिंपल फामुला क्या हो गया यह इसकोल टू 10 परसेंट आफ रुपीज 80,000 क्या हो जाएगा इसकोल टू 80,000 इन्टू 10 परसेंट इसकोल टू रुपीज 8,000 अब हम लोग निकालते हैं रुमिनेशन टू पार्टनर बी अब इसमें देखेगा हमने कहा था पेमेंट आफ आल कमिशन और सैलरी अब कमिशन और सैलरी पार्टनर एक ही तो हमारे पास कैल्कुलेट हो गई तो हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे नेट प्रॉफिक्ट आफ्टर सैलरी एंड कमिशन टू पार्टनर ए हमारे पास कितने रहा जाएका इसके बाद इसका मतलब क्या है इसकल टू रुपीज 80,000 माइनस रुपीज 6,000 सैलरी जो है पार्टनर एक ही माइनस रुपीज 8,000 जो की कमिशन है पार्टनर एका कितने पास हमारे पास अमाउंट रहे गया इसका मतलब जो डिस्टिबूट करना है हमने जिसके परसंडेज बेसिस हमने डिस्टिबूट करनी है पार्टनर बी को यह कितना रहे गया हमारे पास रुपीज 66,000 रुपीज 66,000 अब क्योंकि यह after payment of all commissions है तो हमारे पास formula क्या लगेगा तो हमारे पास formula क्या आ जाएगा हम लोग एक बार दुबारा उस formula को लिखते है is equal to net profit या distributable profit होगे अब हमारे पास यह distributable profit profit into rate of commission divided by 100 plus rate of commission तो कितना हो जाएगा is equal to कितना हो गया हमारे पास 66,000 into 10 divided by 100 plus 10 is equal to 66,000 into 10 divided by 110 तो कितना हो गया हमारे पास रुपीज 6,000 कैसे आ गया यह 0 चला गया 11 जो 66 के साफसे आएगा यह हमारे पास रह जाएगा 6,000 तो रुपीज 6,000 हमें commission देखते हैं अगर हम लोग चेक करना चाहें तो हम लोग यह भी देख सकते हैं कि 66,000 में से 6,000 माइनस रहेंगे तो क्या आ जाएगा 60,000 60,000 का मतलब यह हो गया कि 60,000 का 10% partner B को commission देना है और आपको पता है 60,000 का 10% 6,000 रुपीज आ जाता है ठीक है student अब हम आगे चलेंगे student अब हम आते हैं अपनी tips की तरफ जो हमें दिलाएगी 100% marks student पिछली बार मैंने आपको tips देती जब हमें theoretical questions solve करने की बात आई थी तो वो theoretical questions को हमने कैसे करते हैं आज हम चलते हैं practical questions के उपर जो practical या numerical questions रहते हैं हमारे उन questions के बारे में हम लोग उसको कैसे prepare करते हैं उसके लिए कैसे उसको solve करना है ताकि हमारे कहीं भी कोई भी marks कटे ना क्योंकि marks कट जाता है तो बहुत दुख होता है हमने question सही किया है सब कुछ सही किया हुआ है लेकिन फिर भी हमारे marks कट जाते हैं तो उसका सबसे बड़ा reason यह होता है कि हमारा presentation जो है वो हमारा presentation ठीक नहीं होता तो इसलिए हमें ध्यान रखना है कि हमारा presentation बिल्कुल perfect हो जैसे मैं आपको एक example देता हूँ हम journal बनाते हैं तो journal बनाते में हमें पूरा ध्यान रखना है कि journal के अंदर हमने हर चीज़ को perfect में लेना है जैसे हमने ले लिया journal जनल किसका है हमें यह लिखना है जनल ऑफ जनल ऑफ मैसर्स जैसे नाम आ जाएगा उसका उसके बाद हमने जो format बनाना है जनल का वह format हमें बहुत सही डंग से बनाना है यह जरूरी नहीं है कि हमारी scale से line में पूरी proper way में खीची हुई हो लेकिन उसके contents जो है वो contents हमारे ठीक होने चाहिए जैसे general में हमें सबसे बहले क्या आती है date हमें date लिखनी है उसके बाद particulars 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 के बाद Laser Folio यह Laser Folio अब जो हम लोग Computeres Account maintain करते हैं वहाँ जरूइत नहीं होती है लेकिन यह format का part है तो यह format का part उसके अंदर जरूर दे उसके बाद debit rupees उसके बाद credit rupees पीज यह फॉर्मेट जो है हमारा जर्नल का यह हमारा एक परफेक्ट फॉर्मेट है इस परफेक्ट फॉर्मेट के अंदर ही हमें जर्नल को मेंटेन करना चाहिए और उसी के एसाफ से हमें इंट्री बनानी है और एंट्री बनाके हमें अकोर्डिंग लिइसके अंदर debit credit के अमाउंट लिखना है जैसे हम लोग लिख रहे हैं एंट्री मार्च 31 की तो मार्च 31 अगर एघर है तो वह एघर वह आ जाएगा 2020 डेविट क्या करना है माल लीजे partners capital account partners a capital account को में debit करना है तो हम क्या लिखेंगे partner is capital account तो कुछ student क्या करते हैं यहां पर debit नहीं लिखते हैं तो यह भी द्यान लगना है कि यह debit भी लिखना है यहां पर debit to partner be capital account लो हमें अमाउंट भी लिखना है जैसे imnautes pha को फॉप्र चिडर ठिरी में लिखना है है इसके अंदर कोमा लगाके अमांवन लिखने का वह जो तो सही तरीका है, उस सही तरीके के साब सही लिखना है, दूसरा आ जाता है हमारा presentation, जो presentation है वो ledger account का है, यह तो हमने general का देखा, अब ledger account का मैं presentation बताता हूँ, ledger account का presentation में भी कई बार कुछ गलती हैं, हम लोग छोड़ देते हैं, तो ledger को देखिए, जैसे मालीजे हम लोग profit and loss appropriation account, उसका ledger बना रहे है, profit and loss appropriation account, अब इस account के अंदर हम लोग जो present कर रहे हैं, तो वो क्यासे कर रहे हैं, अब देखिए का हमारा इसी time से बनता है न, इसको दो पाट में divide किया, क्या रहता है उसके अंदर, हमारे पास particulars, amount, rupees, amount, rupees, particular, amount, rupees, अब गलती क्या करते हैं, हम इसको तो बना देते हैं, proper way के अंदर, लेकिन कौन सी side कौन सी है, क्या है, कैसे है, जैसे हमें यहाँ पे लिखना होता है, credit, यह कई बार हम लोग जल्दी जल्दी में भूल जाते हैं, और नहीं लिखते हैं, तो examiner इसका भी ध्यान में ध्यान रखता है, जब आप एक अच्छे student है, और आपको 100% mark score करने हैं, हो सकता है, आपकी इसी गलती के कारण आपके 98 या 99 नमबर आएं, आपको बहुत दुख होगा, इसलिए बिल्कुल ध्यान में रखें, कि आपने जो format है, वो format को बहुत ही अच्छे डंग से बनाना है, कहीं मालीजे आपको amount दिया हुआ है, thousands के अंदर लिखना है, और उस step से दे रखा है, तो हम यहाँ पे वो भी amount लिखते हैं, कि amount in rupees thousand, इस step से हमें present करना पड़ता है, यह रूपीज इन लैक्स, यूजली जो ट्रेट स्टेंटर है, उसके अंदर हमारा amount, amount के अंदर ही रहता है, इसके बारे में इतना ज्यादा बहुत आना करें, लेकिन फिर भी इस चीज़ को ध्यान में रख लें, कि जहां पर हमें presentation thousand rupees में, यह लैक्स के अंदर देना है, तो हमें उपर यह लिखना है, कि amount in rupees है, यह amount in thousands है, यह amounts in lakh है, student इस चीज़ को ध्यान में रखें, presentation को बहुत अच्छे डंग से देख लें, अच्छे डंग से करें, और मैं इस चीज़ के अंदर बताऊंगा, कि हम जब भी इसको account को लेजर को बना रहे हैं, तो उसमें हमें amount के नीचे proper way में amount लिखना है, जैसे मैं यह कहता हूँ कि by, इसमें लिखता हूँ by net profit transfer, net profit transfer लिखा मैंने, अब transfer कि हमने 4,50,000 rupees, उसके पास हमारे पास यहां पर इतना आपको पता है क्या आजाता है वहीं, interest on drawing, interest on drawing आगया हमारे पास, partner A, capital account, partner B, capital account आगया, कि अब यह माउंट है मारा चोटा माउंट है से 5000 रुपीज है का पार्टनर एका तो हमें द्यान रखना है कि जो यह जीरो है इसके नीचे ही 5000 आना चाहिए 5000 इसको अगर हमने गलत अंग से लिख दिया आगे लिख दिया जैसे हम पार्टनर भी का 600 रुपे लिखते हैं अगर 6000 रुपे मैं यहां से चुरू करता हूं ऐसे करके लिख रहा हूं तो यह एक अच्छा presentation नहीं है यह गलत method है और यही method सणी है इससे हमें dual फाइदा है एक तो हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा होता है, दूसरा जिस्वत हम इसको टोडल करते हैं, तो टोडल करने में हमें कोई मुश्किल नहीं होती, बहुत असानी रहती है, और हम इसको सही डंग से कर लेते हैं, तो बच्चों इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये आपको 100 मार्क्स दिलवा आने में बहुत साइदा करेगा, और लास्ट में मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है, कि आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दे, थेंक यू वेरी मच्च.